सभी टीचर को मैं नमस्कार। जैसे कि आप जान रहे हैं, Nishtha training 3.0 FLN course 0.5 विद्या प्रवेश और बाल वाटिका को समझना। इसमें गतिविधि दो, अपनी समझ को परखें और गतिविधि चार, अपनी समझ की जांच करें और मूल्यांकन में जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सभी प्रश्न का हल हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए तो बिना देर के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गतिविधि दो, अपनी समझ को परखें। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ डाउनलोड करने का ऑप्शन आएंगे। इसे आप डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड कर लें। डाउनलोड कर लेने के बाद ये वाले प्रश्न आपके सामने खुल जाएंगे। तो ये प्रश्न आपके सामने कुछ इस तरीके से हैं। बच्चे के साथ अपने अनुभव के आधार पर विभिन्न लक्ष्यों के तहत दक्षताओं के विकासात्मक उपघटकों को चुनकर संबंधित बॉक्स में रखें। यहाँ पे दो दक्षताएं दिए हुए, दो बॉक्स दिए गए हैं, प्रमुख दक्षताएं और उपघटक। और ऊपर दिए गए दक्षताओं में से चुनकर ये दोनों बॉक्सेस में सही सही दक्षताओं को फिल करना है। तो प्रमुख दक्षताओं में कौन-कौन सही हो जाएंगे तो चल देखते हैं। सामाजिक रूप से वांछनीय व्यवहार का विकास, इसे क्लिक करके ड्रैग करते हुए प्रमुख दक्षताओं में लाके रखना है। उसके बाद हो जाएंगे अगला जो है अवधारणाओं का निर्माण, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके प्रमुख दक्षताओं वाले ऑप्शन पे रख दें। उसके बाद संख्या बोध ज्ञान, संख्या बोध ज्ञान को भी क्लिक करके ड्रैग करते हुए प्रमुख दक्षताओं पे लाके रख देना है। अगला जो है संज्ञानात्मक कौशल, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करते हुए प्रमुख दक्षताओं वाले ऑप्शन पे लाके रख देना है, ठीक है। अगला जो है समझ के साथ पढ़ना, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करते हुए प्रमुख दक्षताओं पे लाके रख देना है। अगला जो है प्रायोजन के साथ लेखन, इसे भी क्लिक करें, क्लिक करके ड्रैग करते हुए प्रमुख दक्षताओं वाले ऑप्शन पे लाके रख देना है। अगला जो है बातचीत करना और सुनना, इसे भी क्लिक करें और क्लिक करके ड्रैग करते हुए लाके प्रमुख दक्षताओं वाले ऑप्शन पे रख देना है, ठीक है। और अंतिम एक और बचा हुआ है ज्ञान का विकास, ज्ञान बोधि का विकास, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके प्रमुख दक्षताओं वाले ऑप्शन पे रख देते हैं, ठीक है। और आगे बचा है उपघटक, उपघटक में कौन कौन सा हो जाएंगे? पहला ऑप्शन क्या है संख्यावाद, पहले वाले ऑप्शन को क्लिक करके ड्रैग करते हुए उपघटक पे लाके रख देना है। अगला जो है मदद करना समझ करना, देखभाल करना, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करते हुए उपघटक वाले ऑप्शन पे रख देना है। अगला जो है देखना, सुनना, स्पर्श करना और सूंघना, परखना, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके कहाँ पर रखना है, उपघटक वाले ऑप्शन पे रख देना है। अगला जो है माप, आकार और लंबाई, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके उपघटक वाले ऑप्शन पे लाके रख देना है। अगला जो है संख्या की पहचान, क्रम का बोध, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करके उपघटक वाले ऑप्शन पे रख देना है। अगला जो है आत्म अभिव्यक्ति के लिए लेखन, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके कहाँ रखना है, उपघटक वाले ऑप्शन पे रख देना है। फिर एक बच जाते हैं स्मृति याद करना, मिलान, वर्गीकरण, नमूने बनाना, क्रम के अनुसार सोचना, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके उपघटक वाले ऑप्शन पे रख दें। अंतिम एक और बच जाते हैं किताबें का जुड़ाव, प्रिंट जागरूकता, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके उपघटक वाले ऑप्शन पे रख दें। इस तरह से सजाने के बाद आपको क्या करना है, जांच वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे ही जांच वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं मैंने सोलह प्रश्न का जवाब दिए और सोलह बिल्कुल सही हैं। सोलह बाई सोलह मिल गया मुझे अंक। अब चलिए देखते हैं गतिविधि चार, अपनी समझ की जांच करें। जिस तरह गतिविधि दो आपने डाउनलोड किए थे उसी तरह गतिविधि चार को भी आपको डाउनलोड करना पड़ेंगे। तो डाउनलोड टू प्ले, पहले डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड हो गया, अब प्ले करते हैं। तो चलिए गतिविधि चार को ओपन करते हैं। सामग्री को चुनकर उचित गतिविधि या रुचि वाले क्षेत्र में रखें। पहला जो बॉक्स है गतिविधि या रुचि के क्षेत्र का है और दूसरा जो बॉक्स है रुचि क्षेत्र में संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री। तो गतिविधि या रुचि क्षेत्र में कौन सा ऑप्शन सही हो जाएंगे, ऊपर दिए गए गतिविधि से चुनकर भरना है। तो पहला ऑप्शन क्या है, पुस्त-, पुस्तकालय और साक्षरता क्षेत्र। ये, ये कौन सा बॉक्स में सही हो जाएंगे, गतिविधि या रुचि वाले क्षेत्र पे से लाना है। तो उसे क्या करना पड़ेगा, इसे क्लिक करें, पुस्तकालय और साक्षरता क्षेत्र को क्लिक करके ड्रैग करते हुए ऑप्शन नंबर फर्स्ट में लाना है, यानी गतिविधि और रुचि वाले क्षेत्र पे इसे लाना है।
तो बिल्कुल आसान है, इस पर क्लिक करें, ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाले ऑप्शन पर उसी तरह लाना है। अगला कौन सा हो जाएगा, खोजबीन या विज्ञान क्षेत्र, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करते हुए गतिविधि या रुचि क्षेत्र के पास लाके रख देना है। और अगला क्या हो जाएंगे, संगीत और गति क्षेत्र, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके गति रुचि वाले क्षेत्र पर लाके रख देना है। फिर नेक्स्ट क्या हो जाएंगे, ब्लॉक निर्माण क्षेत्र, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके गतिविधि या रुचि क्षेत्र पर लाके रख देना है। फिर अगला क्या हो जाएंगे, गुड़िया या नाटकीय प्रस्तुत क्षेत्र, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके कहाँ लाना है, गतिविधि या रुचि के क्षेत्र पर लाके रख देना है। अगला क्या हो जाएंगे, कला क्षेत्र, कला क्षेत्र को भी क्लिक करें और ड्रैग करके कहाँ लाना है, गतिविधि या रुचि क्षेत्र के वाले ऑप्शन पर लाके रख देना है। और, और एक अंतिम बच जाते हैं, गणित या हस्तकौशल युक्त क्षेत्र, इसे भी क्लिक करके गतिविधि या रुचि क्षेत्र वाले बॉक्स पे लाके रख देना है। अब बच जाते हैं रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री। पहला जो है कॉमर्सिक किताबें स्लेट, इसको क्या करना है, क्लिक करके रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री पर लाके रख देना है। और दूसरा जो हो जाएंगे, अगला जो है पजल, मैजिक कार्ड, धागे और मोती, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करके रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री इस पर लाके रख देना है। अगला जो है कागज, क्रेयॉन, आटा, चिकनी मिट्टी, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करके दूसरे वाले ऑप्शन पर लाके रख देना है। नेक्स्ट जो है आवर्धक, चुंबक, मापने का tape, discovery area, magazine glass, magnet, इसे भी क्लिक करके कहाँ पर ला के रख देना है, रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री, इसे भी क्लिक करके इस पर ला के रख देना है। ठीक है, अगला जो बच जाते हैं खोखले ब्लॉग, इंटरनेटिंग ब्लॉग, लकड़ी के ब्लॉग, इसे भी क्लिक करते ड्रैग करके रुचि क्षेत्र वाले ऑप्शन पर लाके रख देना है। नेक्स्ट जो है संगीत, वादक यंत्र, संगीत प्रणाली और गीतों की डीवीडी, इसे भी क्लिक करके ड्रैग करते हुए रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री इस पर लाके रख देना है। अगला जो एक और बच जाते हैं गुड़िया के आकार की सामग्री या फिर दर्पण, इसे भी क्लिक करें और ड्रैग करके रुचि क्षेत्र से संबंधित बच्चे के लिए सुझाव सामग्री पर लाके रख देना है।
इस तरह क्रमबद्ध तरीके से सजाने के बाद आप चेक वाले ऑप्शन पे क्लिक करें। जैसे चेक वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि मैंने कुल 14 क्वेश्चन थे और मैंने कुल 14 प्रश्न का जवाब दे दिए हैं। और मैं एक बार और बता देना चाहता हूँ, यदि आप मूल्यांकन वाले वीडियो नहीं देखे हैं तो वह वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं, नहीं फिर इन स्क्रीन पे भी मिल जाएंगे, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं।